भारत माता की जय भारत माता की जय मंच पर उपस्थित भारते जन्ता पार्टी के हमारे यशस्वी नेता सम्मानिय देवेंद्र जी इस कारिक्रम के आयोजक हमारे स्थानी आमदार श्री योगेश शागर जी श्री प्रशान ठाकूर जी श्री महिश बाल्दी जी सम्मानिय पूरु खाजदार श्री रामशेट ठाकूर जी आमदार रविशेट पातिल जी जिलाद्यव जी, पार्टी के प्रदेश वजादिकारी श्री राजभुरोई जी, संजेव पाध्या जी मंचपर उपस्तित पार्टी के सभी वरिष नेतागंड, भाई और भेनों राइगर्ण जिले में आकर सब लोग छत्रपति शिवाजी महाराज की हिंद स्वराज की प्रेणा भी पाते हैं और आज एक विशेश दिन भी है कि भारतिये जनता पार्टी जिनके विचारों पर चलती है पंडित दिन दियान उपाथ है जी कि आज जन्म जैनती का आउसर भी और इस अउसर पर आपके द्वारा जो आज सेवा समर्पन का कारिक्रम किया गया है ये इस बात को दर्शाता है कि 70 साल के भारत की लोपतांत्रिक राजनिती प्रणाली में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की अगर सबसे बड़ी देव है तो उन्होंने राजनिती को शासन से निकालकर सेवा के आउसर के रूप में बदल लिया और ये इसी ने बदला है कि जिस दिल वो प्रधान मंत्री बने उन्होंने सबसे पहले कहा कि मैं देश का प्रधान मंत्री नहीं मैं प्रधान सेवक और उसी का परिणाव रहा है कि 2014 से 2019 के बीच में जो भी योजना है उन्होंने अपने हाथ में ली आज बहुत सारे लाभार्ड़ों का परिचे हुआ किसी को फुदान मंत्री आवास मिला है किसी को जो योजना किसी को किसान संबार निदी योजना पहुची है किसी के गाउं में विजली पहुची है आज से पहले जब एक लगातार देश में कॉंग्रेस का राज रहता था तो योजना पहुँचने में एक समय लगता था लेकिन पुधानमंत्री जी के शासनकाल में टारगेटेड डिलिवरी और लास्ट माय डिलिवरी ये दो बहुत बड़े अचीवमेंट पुधानमंत्री नरेंद्र भाई होदी ने अपने शासनकाल में हासिल किये और उसका परिणा हुआ कि 2011 में भारती जनता पार्टी को जनता के आशिरवाद से 2014 से भी जादा वोटों से और संसतने स्ट्रीटों से भारती जनता पार्टी को सफ़तना मिली और आपका आशिरवाद वापस से दुबारा शासनके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र होदी क और इस दूसरे शासनकाल में जो सबसे बड़ी चुनोती जो केवल भारत में नहीं बनकि पूरी दुनिया में हुई वो कोविड की चुनोती थी कोई और शासनकाल होता तो कोविड के समय में 125 करोड लोगों के अनुशासन को कायम रखना लेकिन उससे भी बड़ी बात प्रधानमंत्री जी के नेतरत में होई कि भारत दुनिया के उन्चुनिंदा पांस देशों में शामिल हुआ इन्हों ने कोविड से लड़ने की वैक्सिन डेवलप करी और 75 करोड लोगों तक आज वैक्सिनेशन के लाग कौम पहुचा पा रहे जाए पिछले साल इसी समय बिहार के विदानसभा चुनाव थे मन्दे देवेंद्र जी हमारे प्रभारी के नाते आयए थे पार्टी का गोशना पत्र हम ने लागो किया था उस समय बिहार का चुनाव था और भारती जन्ता पार्टी ने अपने गोशना पत्र में कहा था देवेदर जी निर्मला सीता रमंदी वहां पे थे कि हम सब को फ्री वेक्सिनेशन करेंगे पूरे देश भर में चर्चा का विशे बना लेकिन आज बिहार नहीं पूरे देश में जो वेक्सिनेशन है प्रधान मंदी जी के नेतरत में हर गरीब तक पूरे देश वासियों तक किया गया है ये राजनिती के उस संकल को दर्शाता जहां पर राजनिती शासन के लिए नहीं सेवा के लिए की जाती है भारती जन्ता पार्टी ने सत्तर साल के शासनकाल में अपनी राजनिती को देश के हित में जब जरुत पड़ी उस हिसाप से देश के हित में किया है जब emergency आई तो यही भारती जनता पार्टी थी जिसने अपना अस्तित्व जरसम के रूप में समाप करके देश को बचाने के लिए जनता पार्टी में अपने को समाई थी और उसके बाद 1980 में जो आज भारती जनता पार्टी देश में भारत की राजनिती की केंदर में से प्रमुकिस्ता रख रही है उस भारती जनता पार्टी का आउपचारिक रूप से भी अगर जनम होकर के ये कहा गया कि सूरज भी निकलेगा और कमल भी खिलेगा वो अगर जगए कहीं थी तो महाराश मुंबई और इसी धर्थी से ऑस अंकल्फ निकला था जिसको आज हमने पूरा किया और पिछले पास सालों के शासंकाल में जब महाराश में भारती जनता पार्टी के नेतरत में देवेदर जी के नेतरत में सरकार चली थी तो जितना किसानों के हित का काम, जितना गरीबों के हित का काम और जितना महराष्ट के में उद्योगों के विकास का काम हुआ वो महराष्ट के राजरेतिक इतिहास में भी अभूपूर रहा और मैं ये विश्वास करता हूँ कि भारती जनता पार्टी की कारे करता. अभी हमारे विदहयत बालदी जी कह रहे थे कि महेर जी कह रहे थे कि अगली बार रायगण में साथ के साथ बिजायक आएंगे. रायगण में नहीं फूरे महाराषट की यह स्वति पोल्दी इथे. लोगों को लगने लगा है कि भारती जंता पार्टी का शासन माने क्या हूँ भारती जंता पार्टी के शासन का आर्थ है कि दीन दियार जी के विचारों से फ्रेड़ा लेकर गरीब का कल्यार किया जाए भारती जन्ता पार्टी के शासन कारत है कि शासन में हम शासत नहीं सेवा का संकल प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतरत में किया है और आज हमारी पार्टी के राष्ट्रे अध्यक्ष जगात्रकाश डेड़ा जी के नेत्रत में कोविड की इस महामारी में पार्टी ने पूरी तरीके से सेवा का काम किया है और आज ये जो पूरे देश भर में पुर्धान मंत्री जी के 17 सितंबर को जो जन्व दिन था और उसके बाद 7 अक्टूबर को उन्होंने जो गुजरात के मुख्य मंत्री के रूप में शासन समाला था आज उसके 20 साल पूरे हो रहे है लेकिन वो 20 सालों के अंदर हमने देश भी राजनेती को बतला है हमने देश में राजनेती के निजाज को बतला है 20 साल में अज हर राजनेती दल लोगों के बीच में जाताорм रहा है जो यहां भी स्थानी इस्तर पर काम हुए, जाए हमारे यहां के प्रमुक हमारे नेता रामशे ठाकुर जी के नेतृत में एक लंबे समय से सेवा का काम किया हो, लोगों की सेवा की गई हो, ओक्सिजन सिलेंडर से लेकर, वैक्सिनेशन से लेकर के, लोगों को करोना काल में भ पार्टी ने जो सेवा का संकल्ब किया है उसको लगाता है अगर आगे बढ़ाने का कोई एक दिन है जो हमको अपने मन में भी पवित्र होने के लिए प्रेजित करता है तो आज का ही दिन पंडित दीन जाल उपाते हैं जी कि जहिंति का दिन है मैं जब यहाँ पर आया हूँ तो कुछ विशे भी हमारे स्थाने विधायक पुरशान ठाकुर जी और महेश जी के द्वारा किये गए हैं देवेद्र जी ने सही काया दोनों अपने आपने बहुत सक्षम है लेकिन चुकि मैं यहाँ पर हूँ अगर पुशान जी ने जो रेल परियावरन को लेकर के जो गणेश जी की मूर्धी का विशे है उसके बारे में मैं कहना चाहूँगा कि हमारे सीपी सीपी की द्वारा कुछ नॉम्स है अगर आपको सेंटर सीपी सीपी से कोई बात है तो निश्चित रूप से महेश जी आप आईए कभी भी आईए आपका स्वागत है जो हमारी तरफ से बाचीत होगी उसको पूरा करने का काम करेंगे जहां तक एने चाहिए का देश वान और फेस्टू की बात आप कह रहे हैं हम लोगों ने एक वस्ता शुरू करी है कि देश में एन्वार्मेंट और जो क्लिरेंस के काम है सब को दिल्ली ना आन करेंगे दिल्ली आने के आप को आऊशकता ही नहीं रहेगी ताफ कि आपके काम में किसी तरकार की दिक्धत भाँ तीसरा जो विशे मातिरान का विशे है जो हमारा जो forest होता है जो central ministry है वो forest के सम्वन में केवल clearance देती है लेकिन forest को जो maintain करने का काम है वो इस्थाने राजे सरकार का होता है मेरा यह कहना है कि आप ये पहने पता कर दीजिये कि आपकी राज्य सरकार ने उसका प्लान बनाया है नहीं बनाया है अगर राज्य सरकार प्लान बनाती है चाए पॉरस के विशे में हो चाए वाइड लाइफ के विशे में हो उसको राज्य सरकार का जो forest department है राज्य सरकार का जो wildlife department है वो उस प्रस्ताव को जो बेजता है तो उसकी समिट्शा केंदर के द्वारा की जाती है लेकिन मेरा है मानना है कि दुनिया भर में इस समय जो सबसे बड़ा विशे है वो जलवायू परिवर्तन का विशे है और जलव में पैरिस एग्रिमेंट में भारत की एक बहुत बड़ी भूमिका रही और पैरिस एग्रिमेंट में जब ये तैय किया गया कि दुनिया उन वेकल्पिक विश्यों पे उर्जा उत्पादन के लिए जहाँ पर परियावण को सबसे कम नुपसान हो तो मान्य प्रधान मत्री नरेंदर मोदी जी के नेतरत में ही इंटरनेशन सोलार अलाइंस बनाया गया उसका भारत में केंदर बनाया गया और केवल भारत में केंदर नहीं बनाया गया आज मान्य प्रधान मत्री जी के नेतरत में जो इंटरनेशन सोलार अलाइंस की स्कापना हुई है आज दुनिया कि 91 देश उसके सदस्य बन गए है अगर कोई ये पूछ है कि प्रधानमंत्र जी के नेतरत में दुनिया में भारत में पर्यावरोन के शेत्र में क्या बड़ा काम किया है तो मैं ये कहना चाहूंगा कि साथ वर्षों के शासनकाल में जितनी उर्जा का उत्पादन हमारे देश में करते है उसका 37% उत्पादन ये वेकल्पी कुर्जा से होता है ये उपलक्ति हमने प्रधानमंत्र जी के नेतरत में हासिल करी है आज देश में 165 गेगावाट का उत्पादन वेकल्पी कुर्जा से हो रहा है और दुनिया में जब ये तैय किया जा रहा है कि परियावर्ण की द्रश्टी से दुनिया के देश क्या लक्षे हासिन करेंगे तो मान्य प्रधानमंत्री जी के नेतृत में 450 गेगावाट के उत्वादन का लक्षे ये 2030 में रखा गया है जो दुनिया के सभी देशों के लिए बड़ा अनु करनी है हम अपने फॉरिस्ट को बचाने के लिए हम अपने वन्य शेत्र को बचाने के लिए हम अपने समुद्री तटो का जो सबसे बड़ी आस्थान है उसको बचाने में लगे वे हैं और इसलिए मैं कहना भी चाओगा कि आज भारत ही एक मात रहसा देश है जिसके पास 51 टाइजर रिजर्व है और मेरे को बताते हैं भी खुशी है कि प्रथान मंत्री जी के नेतरत में हमारे जो 51 टाइजर रिजर्व हैं उनमें से 14 टाइजर रिजर्व को इंटरनेशनल एक्रिडेशन प्राप्त हुआ है भारत एक ऐसा देश है जा सबसे ज़्यादा हमारे वेटलेंड एरिया है आज भारत की काफी सारे अभी तुरत हाल में चार और जीलो को जो इंटरनेशनल रामासर कन्वेंशन है उसका टैग मिला है आज भारत के जो बीचिस है चुकि ये इलाटा में बीचिस के नजदीक है हमारे दो और वीचिस को दुनिया का जो ब्लू टैग है वो भारत को हासु ठब्दी हासिक हुई है हम देश में लगभग अपना 24 पृतिशत 1 शेत्र को बचाने में उसको समर्दित करने में काम्याब हुए है और इसलिए अज शेहरों में जो सबसे बड़ा परियावरन का विशे जो वायू प्रदूर्शन का विशे है पृधान मंत्री जी ने 15 अगल 2020 को देश के 100 शेहरों को सच्छ वायू का शेत्र करने के लिए गोशित किया था आज पूरे देश भर में 132 शेहरों में यह जो वायू को सच्छता को मातने के हम लोगों ने पैरामीटर बनाने के लिए यंत्र लगाए है और पृधान मंत्री जी के नेत्रत में पूरी तरीके से हम सब लोगों के वातारण में सवस्त वायू मिले इसके लिए सरकार और हमारा मंत्रा ले पूरी तरीके से पृतिबद है और मेरा ये मानना है कि ये जो वातावरण की जो सच्छता है परियावरण की जो शुद्वता है और आने वाले समय के जो बेश्विक जलबायू के संकट है इसको लेकर हम प्रधानमंत्र जी के नेतृत में लड़ रहा है लेकिन उस संकट के साथ ही साथ देश के गरीब आत्मी के कल्याण के लिए भी लड़ रहा है मैं कहना चाहूँगा कि दीनद्याजी के नेतृत में जो ये पार्टी आज देश की शासन और सत्ता में है ये गरीब कल्याण से लेकर विश्व कल्याण तक प्रधानमंत्र जी के नेतृत में जो कारे कर रही है इसको आपका आशिरवात मिलता रहेगा पार्टी के नुजारों को जनता तक ले जाकर हम सतक सेवा और संकल्प के साथ आगे बढ़ते रहेंगे इतना ही मैं निवेदर करना चाहूँगा जैहिं जैता